आप सब लोगों को बाबा के दिन की, गुरुवार की शुभकामनाएँ। आज का दिन आपका दिन बहुत अच्छा हो, बाबा का आशीर्वाद आपको मिले। वैसे तो सारे दिन बाबा के हैं, ऐसा कौन सा दिन है जिसमें हम बाबा को याद नहीं करते। बाबा हर वक्त दिल में रहते हैं। हमें कोई ना कोई परेशानी या कोई चिंता तो सताती रहती है, ऐसा तो है ही नहीं कि हमें कोई चिंता ना आए। और जब चिंता आती है, परेशानी आती है, तो हमें अपने बाबा का ध्यान आता है, हम बाबा के पास जाते हैं। और मैं सच कहती हूँ, जब आप बाबा के पास जाते हैं ना, तो आपका मन शांत हो जाएगा। आप अपनी परेशानी को सिर्फ बाबा के साथ बांटो, किसी और के साथ नहीं। कोई और आपका मजाक उड़ाएगा, आपको सच्ची सलाह नहीं देगा। पर जब आप बाबा के सामने बैठेंगे, अपनी परेशानी बताएँगे, तो आप देखना एक दो दिन में आपके प्रश्नों का जवाब मिलेगा और आपकी समस्या का समाधान भी होगा। हमारे बाबा हैं ही ऐसे, अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। पर कई बार हमें लगता है कि बाबा हमारी प्रार्थना नहीं सुन रहे। हम ना अपनी श्रद्धा और सबूरी खो देते हैं। हम ना हर काम में बहुत जल्दी करते हैं। हमें जल्दी नहीं करनी चाहिए, अपने बाबा पर पूरा विश्वास करना चाहिए कि बाबा हमें सुन भी रहे हैं और हमें देख भी रहे हैं और हमारी परेशानी का समाधान भी कर रहे हैं। जब आप ऐसा विश्वास रखोगे ना, तो देखना आपकी समस्या बहुत जल्दी हल हो जाएगी। हम ना अपनी समस्या में जल्दबाजी कर लेते हैं, हमें पता नहीं होता कि हमारी जो बात हम सोच रहे हैं या जो हमारी इच्छा है उसका क्या परिणाम निकलने वाला है। बाबा तो दूर तक देखते हैं ना, बाबा को सब पता है कि उस उनके बच्चों के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा। बाबा वही करते हैं जो बाबा को अच्छा लगता है। अगर बाबा हमारे मन की मानने लगे ना, तो हमारी जिंदगी में बहुत दुख आएँगे, क्योंकि हमें समझ ही नहीं कि हमारे लिए क्या अच्छा है, हमारे लिए क्या बुरा है। हम तो इच्छाओं के पीछे भागते रहते हैं, एक इच्छा शांत होती है तो दूसरी इच्छा पैदा हो जाती है। जब हम साईं के नजदीक आते हैं ना, हमारी इच्छाओं पर लगाम लग जाता है। हम सिर्फ बाबा का प्यार पाना चाहते हैं, और जब बाबा का प्यार मिल जाता है ना, तो मन इतना शांत हो जाता है ना, किसी चीज की चाहत ही नहीं होती। जो कुछ मिलता है ना, हम उसी में खुश रहते हैं। इसलिए मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि जब भी आपका मन परेशान करे तो आप बाबा की शरण में आ जाएं, आपके मन को बहुत सुकून मिलेगा। मुझे तो सच में बहुत सुकून मिला है।